पहले ही दावा किया गया था कि जस तरीके से चंद्रबाबू नाइडू मोदी शा से अर्वो रुपे की डिमांड कर रहे हैं उस डिमांड को पूरा करने से बहतर ग्रह मंतरी अमिशा आंध्र प्रदेश में ओपरेशन लोटस करेंगे तो अब सवाल खड़ा होता है कि क्या ओपरेशन लोटस की तयारी कर ली गई है क्या चंद्रबाबू नाइडू के साथ ग्रह मंतरी अमिशा ने बड़ा खेल कर दिया है और क्या एंडिये की सरकार अब टीडीपी के बिना ही चलाई जाएगी ये सवाल इसलिए क्योंकि भारतिये जंता पार्टी ने ऐसा दाउं चला है कि टीडीपी में बड़ी तूट दिखाई दे रही है आपको बता दे हालत तो ये हो चुकी है कि टीडीपी के नेता सडकों पर उतराएं है और नाइडू का जबरदस्त विरोध किया जा रहा है हैं दरसल आपको बता दें कि डेकन क्रोनिकल ने एक खबर चापी है और इस खबर के बाद से बवाल मच गया है तो क्या है वो खबर ध्यान से देखें खबर आप देखिए दललन टॉप की इसमें लिखा हुआ है कि आंधर प्रदेश में हाल ही टीडीपी और बीजेपी अकबार में खबर चापी की राजी की गटबंधन सरकार यूटर्न ले सकती है और विशाका पत्नम स्टील प्लांट की कॉर्परेट इकाई राश्टी इसपात निगम लिमिटेड यानि की आर आई एनल के निजी करण को अनुमती दे सकती है अब जैसे ही ये खबर निकल कर सामने आई उसके बाद तो बबाल मच गया आपको बता दे कि आर आई एनल का निजी करण करने के लिए मोधी सरकार तीन सालों से जुगत में लगी हुई है लेकिन वहां का मजदूर यूनियन इसका विरोध कर रहा है जिसके चलते इसका निजी करण हो नहीं पा रहा है तरफ जहां नाइडू का विरोध किया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि डेकन क्रॉनिकल के ओफिस में दिवारों पर चड़ गए है और डेकन क्रॉनिकल के होल्डिंग को जलाया जा रहा है यह विशाखा पतनम का हाल हो चुका है खबर भी मौजूद ह सरकार कार आप ऑच्छे से जानती है कि अंगर आर राइनल का निजी करण किया जाएगा तो बगावत हो सकती है टीडीपी के नेता नाराज हो सकते हैं Grad derechos सर्फ खबर निकल कर सामने आई है और सिर्फ खबर निकल कर सामने नहीं आई है बलकि डेकन क्रोनिकल ने चापी है अब डेकन क्रोनिकल ने खबर चापी है तो ये खबर कितनी पुखता रही होगी आप समझ सकते हैं और सवाल ये भी खड़ा होता है कि ये खबर चापी गई है या फिर कि छपवाई गई है क्योंकि मोधी सरकार ये जानती है क इस खबर के सामने आने के बाद बवाल होना तो तै है जो की होता हुआ भी नजर आ रहा है आपको बता दे ये वही पावर प्लांट है जिसको लेकर चंदर बाबु नाइडू ने प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को पत्र भी लिखा था खबर भी मौजूद है दे कि इसमें लिखा भी हुआ है टीवी नाइन भारत वर्ष की खबर में कि आंधर प्रधेश विशाका पत्निम स्टील प्लांट का मत कीजे नीजी करन चंदर बाबु नाइडू ने पियम मोदी को लिखा लेटर तो ये लेटर लिखा गया था 2021 में लिखा गया था और कहा गया था कि आर आई एनल का नीजी करन करने के बजाए उसको फिर से खड़ा करने के उपाय सुझाए जाए इसको और भी अच्छे से चलाने की कोशिश की जाए क्योंकि यहां का जो मजदूर यूनियन है इसका निजी करण कभी नहीं होने देगा इसलिए सरकार के वेकलपिक उपावयों पर काम करना चाहिए ये पत्र लिखा गया था चंदरबाबू नाइडू की तरफ से और इतना ही नहीं नाइडू की तरफ से इस्तीफा देने तक की धमकी दी गए थी क्योंकि नाइडू अच्छे से जानते हैं कि RINL का अगर निजी करण हुआ तो TDP को भयंकर नुकसान होगा आंदरप्रदेश में खबर देखे इसमें लिखा भी हुआ इंडिया टूडे की खबर में कि विशाका पटनम स्टील प्लान के निजी करण को रोकने के लिए TDP विधायक इस्तीफा देने को तयार चंदरबाबू नाइडू तो ये खबरे हैं 2021 की आप देख सकते हैं कि इसको लेकर बवाल पहले से ही मचा हुआ है अब इन सब के बीच खबर निकल कर सामने आई है और वो भी टाइमिंग देखे जहां एक तरफ नाइडू मोदी शाह पर अर्बो के पाकेज के लिए दबाव बना रही है वहीं दूसरी तरफ डेकन क्रोनिकल ने ये खबर चापी है और ये जो मोदी सरकार का प्लान है इसका निजी करन करने का ये पिछले तीन साल का नहीं है कई सालों से मोदी सरकार इसी प्लान में लगी हुई है भारतिय जंता पार्टी भी यही चाहती थी कि इसका निजी करण हो जाए। लेकिन उस समय भी जंता की संगर्षों के आगे सरकार को जुकना पड़ा और अनुबंद को वापस लेना पड़ा था। लेकर जबरदस्त विरोध है और वही विरोध एक बार फिर से होता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि जब नाइडू ने NDA के साथ गड़बंधन किया था तब भी सडकों पर विरोध हुआ था। पबलिक ने किस तरीके से नाइडू की तस्वीरों पर चपले चलाई और नाइडू का जबरदस्त विरोध करते हुए उनकी तस्वीरों को जलाया गया आपने तस्वीरे देखी हैं। अब कुछ एक बार फिर वही होता हुआ नजर आ रहा है और उपर से इस खबर ने आग में घी डालने का काम किया है। यह किसी से छुपा हुआ नहीं है। लगातार स्पेशल पाकज की डिबांड की जा रही है। अब इतने बड़े बड़े स्पेशल पाकज पूरा करपाना मोधी सरकार के बसकी बात दिखाई नहीं दे रही है। एसे हालातों में ग्रह मंतरी अमिश्या की तरफ से दाउ चला गया है। डेकन क्रोनिकल में खबर चापी गई है। और इस खबर के सामने आने के बाद से राजनितिक विशलेशको का ये कहना है कि NDA ने तयारी कर ली है कि अब सरकार तो चलाएंगे लेकिन TDP के बिना। आपको बता दे 2018 में भी इसी तरीके से चंदरबाबू नाइडू ने बड़ी बड़ी डिमांड रखी थी और उन डिमांडों को जब मोधी सरकार ने पूरा नहीं किया तो गटबंधन तूट गया था। अब एक बार फिर से कुछ वही होता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि निकल कर सामने आई है और खबर डेकन क्रोनिकल ने चापी है अब यह खबर चापी गई है या फिर कि छपवाई गई है या फिर कि नाइडू को फसाया जा रहा है समझने वाले अपने आप में समस्ते हैं तो फिलहाल आपको क्या लगता है यह डेकन क्रोनिकल ने जो खबर चापी है ये किसके कहने पर चापी होगी क्योंकि खबर की टाइमिंग से साफ पता चल रहा है कि किसको फसाया जा रहा है तो इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें वीडियो को जादा जादा शेयर करें सब् कि अवाट